गुरुग्राम के साइबर क्राइम थाना पुलिस ने आज एक फर्जी कॉल सेंटर का भंडा फोड किया है इस कॉल सेंटर से गुरुग्राम बैचेक यूके के नागरिकों के साथ अलग-अलग तरीके से ओनलाइन ठगी की जा रही थी इस ठगी के जानकारी पुलिस को समय मिल किया है मही थाना प्रभारी विवेक कुंडु ने बताया कि करन गोईल ने शिकायत में बताया कि यूके के नागरिक जिम ब्राउनिंग नामक व्यक्ती ने स्पाइन स्केनर के नाम से यूट्यूब पर अपलोड की गई स्पाइन ओफ स्केनर नाम पर वीडियो से पता चला कि प्लोट नमबर 272 उद्योग वहार पेस फोर गुरुग्राम में अमिच चोहान द्वारा टेकनिकल स्पोर्ट देने के लिए कंप्यूटर पॉप अप भेज कर विदेशी लोगों को फसाया जाता है और धोका धड़ी से पैसे ठकते हैं पुलिस ने इस मामले में आरोपी वो फर्जी कॉल सेंटर का अकाउंट मैनेज करने वाले अकाउंट को गुरुग्राम से काबू करने में सफलता हासिल की है आरोपी की पहचान सुमित कुमार निवासी जीन हर्याना के रूप में हुई है वह बीकोम तक पड़ा हुआ है एसीपी करण गॉयल की शिकायत पर स लेक्टों भी बरामत किया गया है पूलिस को अब तक मिली जानकारी के अनुसार आरोपी कॉल सेंटर से अब तक करीब 3 करोड रुपए से अधिक की चपत विदेशी नागरिकों को लगा चुके है आरोपी वकी पहचान में चोहान निवासी मंगोलिया स्टेट में रहता है साथ ही आरोपी अमिचोहान ने बीटेक तक पढ़ाई की है आरोपी ने जनवरी 2019 से सितंबर 2019 तक उद्योग विहार में एक फरजी कोल सेंटर चला कर विदेशी लोगों के पास टेक्स्ट वोइस मेसेज वा पोप अप के माध्यम से विदेशी लोगों को टेक्निकल सहायता करते थे वह दोगा धढ़ी करते हुए छगी करते थे आरोपी से पूलिस पूस्ताश में पता चला है कि वे अपनी साथ्यों के साथ मिलकर कंप्योटर पर पोप भेज़ कर कंप्योटर में तकनिकी खराबी करते थे फिर उसी को सही करने के लिए लोगों से ठज़गी करते और पेपल अकाउंट गेचवे के माध्यम से पैसे प्राप्त करते थे। पूलिस चेम निया रोपी के कबजी से एक लैट्टो भी भरामत किया है। कल एक कुछ वीडियो वाइरल हुआ है। युके सिटिजन ने एक इन्वेस्टिकेशन करके वीडियो अप्रोड किया। उसमें हमारी गुरुग्राओं की उद्योग भिहार के एक बिड्लिक अडेंटिफाई करी। और एक आदमी को अडेंटिफाई किया। अमिचुहान नाम से। जो कि युके सिटिजन्स को टेक सपोर्ट के नाम पे चीट किया गरता था। तो उस इंफोर्मेशन पे साइबर पूलिस गुरुग्राम ने संग्यान लेते वे उसमें एफायर रिजिस्टर किया। और इस आदमी के घर पे रेट करके इसको वहां से अरेस्ट किया। फ्रेंसिक टेम वहीं पे हाजिर है। इस मामले में दो लोगों को हमने अरेस्ट किया है। अमित चोहान ये मगनोलिया गुरुग्राम में रहने वाला है। पिछे से ये पिडुखेडा जीन से तालोग रखता है। ये करीब 30 वर्ष का लड़का है। दूसरा है सुमित सन फजमेर ये भी चीनत का निवासी है। ये करीब 26 साल का है। ये दो लोगों लड़के ग्रेजुएट डॉप आउट हैं। ये 12 पास लड़के हैं। और इनके हम तीन बैंक अकाउंट अभी तक फ्रीज करवाता हैं। जिसमें करीब 3 करोड रुपया पैसा अभी भी मौजूद है। इनका मोडस अपरंडी काम करने का ये था कि इन्होंने एक कंपनी बनाई हुई थी अधृत टेक्नोलोजीज। अधृत टेक्नोलोजी का ये काम था कि वो लोग बाहर के नैशनल स्कोप रात को ये लोग काम करते थे वहां पे जब दिन होता था तो वहां पे उनके सिस्टम में कुछ ऐसी चीज भेज दिया करते थे जिससे उनको लगता था कि उनका सिस्टम इंफेक्ट हो गया या करते थे तो ये लोग वाइरस को या इंफेक्शन को ठीक करने के नाम पे उनसे हजारों पाउंड में फीस लेकर उस प्रॉबलम को ठीक कर दिया करते थे ऐसी कहीं चीज़े हमें एविडेंस के तौर पर रिकवर हमने इनके सिस्टम से करी है और इनको आज पेश करके रिमा हैं कहीं चीज़ें खुलासे होने की और संभावने हैं सब कुल कितने लोग थे कॉल सेंटर था जो कितने लोग उसको चला रहे हैं और किस तरह के से यह कॉल सेंटर जो अध्रे टेक्नोलोजी कंपनी बना के चला यह करीब जैन्वरी से सप्टमबर 2019 के बीच इसने काम किया उसके बाद इसने कंपनी बनाई फेयर मार्ट ट्रैवल के नाम से फेयर मार्ट ट्रैवल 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 इंडस्ट्री में टिकेट बुकिंग और हॉस्पिटालिटी इंडस्ट्री को केटर करता है दोनों कंपनी साथ साथ चली हैं फेयर मार्ट ट्रैवल का का काम करता उसमें अभी देरे देरे हमारे पास नाम खुलते जा रहे हैं और रिमांड पर लेके और चीज़ें सामने आएंगी तो आपके साथ शीयर कीज़ेगें अभी तक की इंवेस्टिकेशन में विक्टम की बात ही सामने आई है और कहीं लोग के समपर्क हम कोशिश कट रहे हैं कि हो जाए बड़ी कंपनियां जैसे माइक्रोसॉफ्ट के नाम से भी पॉप अप जेनरेट किया जाता था उनको भी हम इंवेस्टिकेशन में जोइन करवा इसके लावा BBC कंपनी भी BBC News भी इस पूरे मामले का इंवेस्टिकेशन कर रहा है उन्होंने अपने लेबल पर और उन्होंने भी एक डॉक्यमेंटरी इस पे बनाई और दो मार्च को ये डॉक्यमेंटरी का एक एपिसोड अपलोड हुआ था जिसका संग्यान साइपर गुर सब्सक्राइए अब तक है अमिट चोहां जो इसका मास्टर मांड़ इससे फिलाल एक लैप्र आप लिया गया इसका परस्नल एपल मैक्बूक लैप्र आपक ईसका और इसमें कुछ बहुत इंपॉर्टन जानकारियां इसमें हासिल है और बहुत और बी डिवाइसेज सब्सक्राइए अपने टेक्निकल लोगों को साथ साथ जोड़ते रहते हैं कुछ दिमाग इनका है कुछ और टेक्निकल लोगों की यह मदर लेते हैं पड़े लिखे लड़कों को यह ब्लॉई करते हैं जो इनके लिए पॉप-प्स जेनरेट करते हैं या कोडिंग करते हैं तो इस तरह से ये कहीं सालों से इस काम में जुड़े हुए हैं, करीब दो हजार पंदरा से हमें चोहान ये काम कर रहे हैं JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace, Raj Gharana and the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए, बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें घन्नेवाद